प्लस के सिप मैंने इंग इए प्लस के सिप में देखे इस तरह से इसको कुरूसी फॉर्म कहते हैं कि एस्टी वेसन लिखी है उनका की एक दूसरे को डखे भी हुद नहीं है नहीं डखे भी तो इसके वाल वेट इसटी वेसन कहलाएगा कलर लग दीजिए यलो इस तरह से कर सकते हैं को रोला के बाद आब आता एंड्रोजियम कितने इस्टिमेंस हैं काउंट कीजिए माइक्रोजियम में देखे इसमें सिक्स स्टिमेंस हैं चार बड़े हैं दू छोटे हैं इस कंडिशन को टेट्रा डायनमस कंडिशन करते हैं वो लग दीजिए छे हैं और वह भी दो चक्रों में हैं टू वर्ल्स में हैं करा जब आप इसको मार्कॉर्स कोप में रखके देखेंगे तो यह देखिये में केलकॉस और कोरूला कूँम स्टिमेंस है on the callков आप जाल कर दよねे और एक मिनटा एक यह देखिये कालक ते स्क्तरिया है यह सקते हैं आपby देख सकते हैं चेश टिमंस है count भी कर सकते हैं आप और इहां यह धि较से देखी, यह देखी 6 estimates है इनमेंसे यह जो है ये एक बाहर की तरफ है ये बाहर से निकलाई, नीचे से निकलाई फिर दो अंदर की तरफ है ये estimates ये वाला, ये बाहर की तरह है यहां से तो इस तरह एक यह किसकी तरफ होगा तो दो बाहर की तरफ में चार अंदर की तरफ दू आउटर साइड में और फोर इनर साइड में जो चार अंदर की तरफ में बड़े हैं दो छोटे हैं इस condition वों टेट्र डाइनिमस कहते हैं फिर जो बेसी फिक्ष्ट कंडिशन है क्योंकि फिलामेंट जो है जो एंथरलोप के नीचे लगा हुए बेसी फिक्ष्ट दीजिए अंदर की तरफ रही सेंस होता है मुड़े भी रहते हैं तो इंट्रोज दीजिए फिर आती है गाइनवेशियम यहां इस पे लिंग सही होने चाहिए कितने कार्पल्स हैं यह आप कार्पल्स की संक्यात तक नहीं ले सकते जब तक आपने ओवरी का टीएस नहीं काटा हो तो हम ओवरी का टीएस काटेंगे अब ओवरी का टीएस काटने के लिए हम सभी पार्ट्स उसके अलग कर देते हैं कैलेक्स, कोरोला, एंडरोशियम और केबल हमारे पास गाइनवेशियम बचती है ओवरी, स्टाइल और स्टिंग मसाइद अब इसका हम टीएस काटेंगे अब आप गाइनवेशियम में, गाइनवेशियम में कारपल्स की संख्या लखेंगे, टीएस ओवरी काटने के लिए हमें फ्रूड की यूरुत पड़ेगी है, जूँकि अभी है नहीं तो इसलिए हम अभी बुक से ही डागरम बना लेते हैं, गाइनवेशियम में जितने च इस तरह से, बाइ लूब्ड होती है इस ट्रक्चर और भी हमें से इसको, फाल्स एप्टम बन जाता है,